जय हिंद दोस्तों, ये बारह आर्मी भर्ती नवंबर दिसंबर में होगी, जो मैं आपको बताने वाला हूँ चार्ट के माध्यम से। दोस्तों इनमें ऑल इंडिया ऑल कॉस्ट की वैकेंसी है, कोई भी बच्चा इसमें भारत से जा सकता है। ये भर्तियाँ रिलेशन भर्ती भी हैं और इसमें कुछ जो है ओपन भर्ती है, जैसे कि स्पोर्ट्स की भर्ती, म्यूजिशियन की भर्ती, ये ओपन के तौर पर रहेगी। इसमें कोरोना टेस्ट भी आपको लेके जाने होंगे और जितने भी भर्तियाँ हैं सभी के चार्ट मैंने डाउनलोड लिंक में दिए हैं, डिस्क्रिप्शन से आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और एक बार पूरी तरह से पढ़ लीजिए। एक सलाह देना चाहूँगा, भर्ती जाने से पहले दोस्तों अपने नज़दीकी जिला सैनिक बोर्ड से संपर्क करें और भर्ती के बारे में पूरी जानकारी जरूर ले लें। ठीक है दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार ये लाल वाला बटन सब्सक्राइब का हिट कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए। आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करके चार्ट बनाते हैं तो दोस्तों प्लीज़ यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, एक हज़ार लाइक मुझे इस पर मिलने चाहिए। दोस्तों आपको ले चलते हैं डेट शीट के ऊपर। ये डेट शीट है, पहले नंबर पे हमने डाला है गार्ड सेंटर, जो कि कामटी महाराष्ट्र में स्थित है, नागपुर के पास। इसकी भर्ती चलेगी दोस्तों 26 दिसंबर से 28 फरवरी को इसका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट रखा जाएगा। ठीक है, इसका चार्ट दिखाऊंगा और इसके बारे में भी हम आगे विस्तृत बात करेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखते रहिएगा। ठीक है, कुमाऊं सेंटर की बात करते हैं तो ये रानीखेत उत्तराखंड में स्थित है। इसकी भर्ती 28 दिसंबर से 31 दिसंबर तक चलने वाली है। सिखलाई की बात करते हैं दोस्तों, फतेहगढ़ यूपी में स्थित होता है ये, और 9 नवंबर से 11 नवंबर तक इसकी भर्ती चलेगी। और आर्मी मेडिकल कोर एएमसी लखनऊ में है यूपी, और यहाँ पे दोस्तों 16 नवंबर से 27 नवंबर तक इसकी भर्ती चलेगी। कोरोना टेस्ट भी यहाँ पे लेके जाने होंगे। आगे हम डेट शीट का आपको पूरे चार्ट दिखाएंगे, उसमें सब कुछ क्लियर हो जाएगा डाउट आपका। ठीक है, आरवीसी सेंटर जो कि मेरठ में है दोस्तों, यहाँ पे 28 नवंबर से 29 नवंबर तक भर्ती चलेगी। बीईजी सेंटर रुड़की 5 अक्टूबर से 20 नवंबर तक यहाँ पे भर्ती चलने वाली है। और बीईजी किरकी पुणे जो कि 16 अक्टूबर से 6 नवंबर तक इसकी भर्ती चलेगी। आर्मड सेंटर अहमदनगर की बात करते हैं तो 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक इसकी भर्ती रैली चलने वाली है। और एमआईआरसी सेंटर जो कि अहमदनगर, ये भी पुणे के पास में है, और ये 23 नवंबर से 16 दिसंबर तक चलेगी। 58 गोरखा रेजिमेंट जो कि शिलोंग में स्थित है दोस्तों, यहाँ पे 1 दिसंबर से 24 दिसंबर तक भर्ती चलने वाली है। तो ये टोटल भर्तियां हैं दोस्तों जो कि होगी, इनमें ओपन रैली भर्ती भी है और रिलेशन भर्ती भी है। आप चार्ट में देखें, अपनी एलिजिबिलिटी चेक करें और जा सकते हैं। जाने से पहले अपना रिलेशन अपना चेक कर लें, वहाँ के जो नज़दीकी जिला सैनिक बोर्ड है वहाँ से ज़रूर कंफर्म कर लें। दोस्तों पहली भर्ती है जिसके बारे में हम आपको बता देते हैं, ये है दोस्तों uhq कोटा के अंतर्गत आने वाली भर्ती जो कि 26 दिसंबर से चलने वाली है। और ये भर्ती सिर्फ स्पोर्ट्समैन कैंडिडेट के लिए ओपन कैटेगरी है। यहाँ पे ओपन कैटेगरी यानी कि आप जो नेशनल इंटरनेशनल गेम खेले हो स्पोर्ट्स में तो यहाँ जा सकते हो, अल्बर्ट इक्का स्टेडियम, ठीक है, कामटी की ये भर्ती है गार्ड रेजिमेंट की। यहाँ पे आपको कोविड नाइन्टीन टेस्ट भी लेके जाना है 96 आवर, 96 आवर का मतलब होता है 4 दिन पहले की रिपोर्ट। ठीक है दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं हम। ये जो है दोस्तों कुमाऊं रेजिमेंट सेंटर रानीखेत की भर्ती है जो 28 से 31 दिसंबर तक चलेगी। और दोस्तों 28 दिसंबर से 31 दिसंबर तक चलेगी और 28 फरवरी 2021 को इसका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट रखा गया है। इसमें सोल्जर जनरल ड्यूटी के बच्चे अप्लाई कर पाएंगे और स्पोर्ट्समैन के लिए भी ये ओपन भर्ती है। ठीक है दोस्तों, आगे हम बात कर लेते हैं।
सिख लाई की, जो कि सिख लाइट इन्फेंट्री के नाम से जाना जाता है। ये रेजिमेंट सेंटर यहाँ पे दोस्तों 9 से 11 नवंबर तक चलेगी। इसमें जो है सिपाही जीडी और सिपाही ट्रेड्समैन की भर्ती है और ये भी एक रिलेशन भर्ती है, ये ओपन भर्ती इसमें नहीं होगी। हम बात करते हैं एएमसी सेंटर, जो कि आर्मी मेडिकल कोर का एक सेंटर है लखनऊ में, 16 नवंबर से 27 नवंबर तक यहाँ चलेगी और इसमें soldier technical nursing assistant, tradesman, 10वीं पास, 8वीं पास और सोल्जर क्लर्क एसकेटी के लिए भर्ती खुली हुई है। नीचे आप देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ पे soldier 10th pass musician category will be carried out in open category, यानी कि भारत का कोई भी बच्चा इसके लिए जा सकता है म्यूजिशियन की भर्ती देखने के लिए। यहाँ पे भी दोस्तों 7 दिन से पहले वाली आपको कोरोना रिपोर्ट लेके जानी है और डॉक्यूमेंट को एक ईमेल एड्रेस होता है वहाँ पे सेंड करने होंगे 25 अक्टूबर से पहले, तभी आप भर्ती रैली में जा पाएंगे। अगर आपने सेंड नहीं किए तो भर्ती रैली में मत जाइएगा, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं अगली भर्ती के बारे में, रिलेशन भर्ती, जो कि है दोस्तों RVC centre. RVC centre Meerut cantt में स्थित है और ये नवंबर माह में चलेगी। यहाँ पे दोस्तों ये भी पूरी रिलेशन भर्ती है, इसमें ओपन वालों के लिए नहीं है। हम बताएंगे ओपन वालों के लिए किस किस में है। Soldier general duty, nursing assistant, veterinary और सोल्जर ट्रेडमैन कैनलमैन के लिए यहाँ पे भर्ती है, ठीक है। कैनलमैन यानी कि डॉग ट्रेनर्स, ठीक है दोस्तों। आगे हम बात कर लेते हैं अगली रैली भर्ती के बारे में, जो कि है आर्मर्ड कॉर्प्स सेंटर, जो कि अहमदनगर पुणे के पास महाराष्ट्र में स्थित है। दोस्तों ये जो भर्ती है 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक चलेगी और इसमें स्पोर्ट्समैन और म्यूजिशियन के लिए ओपन रैली भर्ती है, यानी कि म्यूजिशियन के लिए बच्चा कोई भी 10th पास जा सकता है अपने डॉक्यूमेंट लेके, ठीक है दोस्तों। ये भर्ती हो गई। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं अगली जो रैली भर्ती है वो है MIRC centre, वो भी अहमदनगर में इसी सेंटर के पास में स्थित है। यहाँ पे 23 नवंबर से आपकी भर्ती स्टार्ट हो जाएगी और इसमें सोल्जर जनरल ड्यूटी और ट्रेडमैन 8वीं पास 10वीं पास के बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। आगे दोस्तों जो बहुत ही इंपॉर्टेंट भर्ती है यहाँ पे बंगाल अभियंता समूह, यानी कि Bengal engineering group BEG Roorkee की, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ये रिलेशन भर्ती है, मगर इसके अंदर भी आपको ओपन रैली भर्ती मिल जाएगी। हम समझाते हैं कैसे। 16 नवंबर से दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट होगी, स्टेट वाइज अलग अलग। आपको 20 नवंबर को यहाँ पे अलग अलग स्टेट वाले भी बच्चे बुलाए हैं, साथ ही साथ आपको ट्रेड्समैन म्यूजिशियन के लिए बच्चे भी बुलाए हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है सभी राज्य के उम्मीदवार सैनिक ट्रेडमैन म्यूजिशियन के लिए ओपन रैली, जो म्यूजिशियन इंस्ट्रूमेंट बजाना जानते हो, यानी कि आपको छोटा मोटा या थोड़ा बहुत भी जानते हो म्यूजिशियन इंस्ट्रूमेंट बजाना, तो आप इस भर्ती के लिए ज़रूर अप्लाई करें, ठीक है दोस्तों। आगे हम बात कर लेते हैं अगली रैली भर्ती जो कि है BEG किरकी की। बहुत से बच्चों को इसमें डाउट है कि कौन जा सकता है, तो क्लियर कर देते हैं आपको, ये ओपन स्पोर्ट्समैन के लिए ही सिर्फ भर्ती है। इसमें जो दोस्तों नेशनल इंटरनेशनल खेले हुए बच्चे जा सकते हैं। बीएससी कैडेट यानी कि बॉय स्पोर्ट्स कंपनी के जो बच्चे होते हैं आर्मी के अंदर, वो बच्चे इसमें सिर्फ जा सकते हैं, बाकी किसी के लिए इसमें वैकेंसी नहीं है। ठीक है, आगे हम बात कर लेते हैं दोस्तों अगली रैली भर्ती जो कि है 58 गोरखा ट्रेनिंग सेंटर, जिसमें सोल्जर जनरल ड्यूटी की सिर्फ वैकेंसी आई हुई है। और यहाँ पे आपको बता देते हैं कि इसमें रिपोर्टिंग डेट 1 से 5 दिसंबर होगी। क्वारंटाइन किया जाएगा 17 दिनों का, तो कोरोना रिपोर्ट लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। कॉमन एंट्रेंस टेस्ट 31 जनवरी को रखा जाएगा, मगर इसमें सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए सिर्फ और सिर्फ इंडिया डोमिसाइल गोरखा और नेपाल डोमिसाइल गोरखा के बच्चे ही अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही आर्मी रैली भर्ती का नोटिफिकेशन हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहते हैं बहुत मेहनत से दोस्तों। तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे बहुत ही अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।